स्तोत्र नौ, दुष्टों को दंड, पद दलितों का उद्धार। संगीत निर्देशक के लिए मूट लब्बेन गीत की तर्ज पर एक स्तोत्र दाऊद का। प्रभु, मैं सारे हृदय से तुझे धन्यवाद दूँगा। मैं तेरे सब अपूर्व कार्यों का बखान करूँगा। मैं उल्लसित होकर आनंद मनाता हूँ। सर्वोच्च ईश्वर, मैं तेरे नाम के आदर में भजन गाता हूँ। मेरे शत्रुओं को हट जाना पड़ा, वे तेरे सामने ठोकर खाकर नष्ट हो जाते हैं। निष्पक्ष न्यायकर्ता, तूने अपने सिंहासन पर बैठकर मुझे न्याय दिलाया और मेरे पक्ष में निर्णय दिया। तूने राष्ट्रों को डांटा, दुष्टों का विनाश किया और उनका नाम सदा के लिए मिटा दिया है। शत्रु असंख्य खंडहरों जैसे हो गए। तूने उनके नगरों को उजाड़ा, उनकी स्मृति तक मिट गई। प्रभु का राज्य सदा बना रहता है। उसने न्याय करने के लिए अपना सिंहासन स्थापित किया है। वो न्यायपूर्वक संसार का शासन और निष्पक्षता से राष्ट्रों का न्याय करता है। प्रभु पददलितों का आश्रय है, संकट के समय शरण स्थान। प्रभु, जो तेरा नाम जानते हैं वे तुझ पर भरोसा रखें, क्योंकि तू उन लोगों का परित्याग नहीं करता जो तेरी खोज में लगे रहते हैं। सिय्योन में निवास करने वाले प्रभु की स्तुति करो, राष्ट्रों में उसके अपूर्व कार्यों का बखान करो। वो रक्तपात का लेखा रखता है और दरिद्र की पुकार नहीं भुलाता। प्रभु, दया कर, ये देख कि मेरे शत्रुओं ने मुझे कितना नीचा दिखाया है। तू मुझे मृत्यु के द्वार से निकाल ले आता है, जिससे मैं सिय्योन की पुत्री के फाटकों पर तेरे समस्त गुणों का बखान करूँ और तेरे उद्धार के कारण आनंद के गीत गाऊं।
राष्ट्र उस चोरघड़े में गिरे जिसे उन्होंने खोदा था। जो फंदा उन्होंने लगाया था उसमें उनके पैर फंस गए। प्रभु ने प्रकट होकर न्याय किया। उसने दुष्ट को उसके अपने जाल में फंसाया। दुष्ट जन अधोलोक लौट जाएं और वे सब राष्ट्र भी जो ईश्वर की उपेक्षा करते हैं। दरिद्र को सदा के लिए नहीं भुलाया जाएगा और दीन दुखियों की आशा व्यर्थ नहीं होगी। प्रभु उठ, मनुष्य की विजय न हो, तेरे सामने राष्ट्रों का न्याय हो। प्रभु राष्ट्रों को आतंकित कर, जिससे वे समझें कि वे मात्र मनुष्य हैं।